नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं हूं योगेश और आप सभी देख रहे हैं योगेश लर्निंग एकेडमी का प्यारा सा यूट्यूब चैनल। तो चलिए प्यारे साथियों, आज हम बात करते हैं क्लास नाइन्थ की मैथ्स के बारे में। और प्यारे साथियों, आज हम हीरोन से संबंधित, हीरोन का फॉर्मूला, इससे संबंधित दोस्तों क्वेश्चनों को हल करने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप लगातार मेरे साथ बने हुए हो, देख लीजिए पहला क्वेश्चन, ये एक्सरसाइज है आपकी आर एस अग्रवाल की बुक से। तो दोस्तों क्वेश्चन में लिखा हुआ है find the area of triangle whose base measures 24 centimetre and the corresponding heights measures 14.5 centimetre. तो दोस्तों जैसा कि आपको यहां पर नजर आ रहा है, तो आप देख सकते हो, देखिए हमारे पास क्वेश्चन में लिखा हुआ है जो बेस है, बेस वो आपको दिया हुआ है 24 centimetre and the corresponding heights जो दे रखी है आपको, ये आपको कितना दिया हुआ है, आप कहेंगे ये दिया हुआ है 14.5 सेंटीमीटर। प्यारे साथियों यहां से आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है। आप बेहतरीन तरीके से जानते हो जो एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है वो आपके पास होता है half into base into height. तो यही छोटा सा एक फॉर्मूला हम यहां पर यूज करने जा रहे हैं। One by two as it is रहेगा। बेस जो कि आपके पास है 24 इंटू हाइट की बात करें तो हाइट आपके पास है 14.5 सेंटीमीटर। यहां से प्यारे साथियों 2 से दोस्तों मैं इसको 24 को कैंसिल कर लूंगा तो ये बारह बार कैंसिल हो जाएगा। अब आपके पास क्या बचता है, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व ऐसे रहेगा इंटू 14.5। इन दोनों की जैसे ही आप मल्टीप्लाई कर पाओगे तो आपके पास आपका आंसर यहां पर नजर आएगा। मल्टीप्लाई करने के लिए देखिए दोस्तों मैं यहाँ पॉइंट से यहाँ पॉइंट हटाता हूं और नीचे एक जीरो बढ़ा देता हूं। ऐसा करने से मेरे पास ये बन जाएगा 12 की गुणा में 145 में करके देखता हूं कितना आएगा। देखिए बारह पंजे साठ होते हैं दोस्तों, जीरो आ जाएगा। उसके बाद 12 का पाड़ा जैसे ही आप 4 में पढ़ोगे तो बारह चौक अड़तालीस यानी ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, फोर्टी एट और सिक्स जैसे ही आप ऐड करोगे तो आपके पास ये आएगा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर का फोर और आपके पास बचेगा यहाँ पर फाइव। प्यारे साथियों 12 की मल्टीप्लाई जैसे ही आप 1 में करोगे तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और फाइव ये आपके पास हो गया सेवनटीन और अपॉन में अभी भी आपके पास 10 बना हुआ है। इस जीरो से जीरो, जीरो को कैंसिल करने पर आपके पास बनेगा 174 सेंटीमीटर स्क्वायर। और प्यारे साथी यही आपके पास आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सूटेबल आंसर है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपके समझ में अवश्य आया होगा। धन्यवाद प्यारे साथियों। तो चलिए प्यारे दोस्तों बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे के बारे में। क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन में, लिखा हुआ है देखिए, find the area of triangle whose sides are 42 centimetre, 34 centimetre and 20 centimetre. ये आपको तीनों लेंथ दे दी हैं और यहाँ से कह रहा है find the height corresponding to the longest side, यानी कि जो लॉन्गेस्ट साइड है इसकी कितनी आप कहेंगे 42 सेंटीमीटर। आपको इसके जो कॉरस्पॉन्डिंग, अ, साइड है वो बतानी है, उसकी हाइट कितनी होगी। तो प्यारे साथियों कैसे इस क्वेश्चन को करेंगे देखिए।
आप यहाँ पर जानते हो कि आपके पास जो साइड्स दी गई हैं, मैं साइड्स को ए बी सी मान लेता हूँ। मान लिया मेरे पास ए बराबर है 42 सेंटीमीटर, बी की बात करें तो बी आपको दे दिया गया है 34 सेंटीमीटर, जबकि हम सी की बात करें तो सी आपके पास है 20 सेंटीमीटर। ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है और आपसे वो कह रहा है यहाँ से आप एरिया फाइंड कर दीजिए। तो जब मैं एरिया फाइंड कर दूंगा उसके बाद ही मैं इसकी हाइट भी यहाँ पर बता पाऊंगा। तो कैसे निकालेंगे, देखिए आप अच्छी तरह से जानते हो जो पैरामीटर ऑफ ट्रायंगल होता है, पैरामीटर ऑफ ट्रायंगल ये आपके पास होता है A plus B plus C, यानी तीनों साइडों को अगर हम इन तीनों को जोड़ दें तो आप कहेंगे ये आपके पास कितना आ जाएगा, 42 प्लस 34 प्लस 20। इन दोनों को देख लीजिए जोड़ के कैसे आएगा, 2 और 4 6 हो गया आपके पास, फिर 4 और 3 7, 7 और 2 9, यानी 96 आपके पास ये पैरामीटर आया है। लेकिन मैं यहाँ से क्या निकालूंगा, सेमी पैरामीटर, यानी कि जिसको एस कहूँगा। तो एस अपने पास कितना आएगा, 96 का हाफ कर लीजिए। 96 का जैसे ही आप हाफ करेंगे तो आप कहेंगे ये आ जाएगा आपके पास 48 सेंटीमीटर। इतनी बात उम्मीद कर रहा हूँ आपके समझ में आ रही होगी। तो प्यारे साथियों ये अपने पास एस आ चुका है, ए अपने पास मौजूद है, बी भी है, सी भी है। यहाँ से मैं एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाल सकता हूँ। एरिया ऑफ ट्रायंगल आप जानते हो, एरिया ऑफ ट्रायंगल में हीरोन के फॉर्मूले से यहाँ पर निकाल सकता हूँ, क्योंकि जो दूसरे वाला फॉर्मूला है half into base into height, उसका इस्तेमाल इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि मुझे यहाँ से ना तो बेस का पता है। चलो बेस तो एक बार को मैं मान भी लूँ कि मेरे पास 34 या फिर 42 या 20 बेस हो सकता है, लेकिन हाइट कितनी होगी ये मुझे नहीं पता है। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर हीरोन के फॉर्मूले का ही यूज करना पड़ेगा। तो वो फॉर्मूला हमारे पास है S into S minus A into S minus B और इंटू में एस माइनस सी। कुछ इसी प्रकार का अपने पास ये फॉर्मूला है। इसी फॉर्मूले के अंदर हम सारी वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं। जैसा कि आप जानते हो एस अपने पास कितना है, 48 इंटू एस माइनस ए, यानी 48 में से मैं दोस्तों जैसे ही 42 माइनस करूंगा तो हर बच्चा बच्चा बता देगा कि 6 आएगा। इंटू एस माइनस बी की बात करें तो आप जानते हो 48 में से जैसे ही मैं 34 माइनस करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर 14 आ जाएगा। इसके अलावा जैसे ही मैं 48 में से 20 माइनस करूंगा तो आप भी जानते हो 28 आना है। अब प्यारे साथियों इनके आपको सिर्फ फैक्टर करने की आवश्यकता है, और फैक्टर करना मैं समझता हूं कि आप सभी को आते हैं। कैसे आप फैक्टर कर पाओगे, देखो अगर आप फैक्टर करना नहीं जानते तो आप ये प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू भी फैक्टर कर सकते हो। जैसे 48 के फैक्टर करें तो आप कहेंगे भैया ये आ जाएगा 24, इसका भी हाफ कर लें तो ये 12, इसका भी हाफ कर लें तो 6, इसका भी हाफ कर लें तो 3। तो ये कुछ इस प्रकार के यहाँ पर फैक्टर बनेंगे। मैं सबको लिख देता हूँ। 2 की पावर 4 इंटू थ्री, कुछ ऐसा ही बनेगा ना। सिक्स की बात करें तो डायरेक्ट आप लिख पाओगे टू इंटू थ्री, जबकि फोर्टीन की बात करें तो आप ये भी जानते हो सेवन इंटू टू, जबकि ट्वेंटी एट की बात करें तो ट्वेंटी एट को फिर से मैं आपको करके दिखा देता हूँ यहाँ पर। देखिए ट्वेंटी एट को क्या लिखेंगे भाई, टू से कैंसिल करेंगे तो ये फोर्टीन बार जाएगा, फिर टू से कैंसिल करेंगे तो सेवन बार, और सेवन का टेबल पढ़ेंगे तो सेवन वन जा सेवन। यहाँ से आपके पास आया है टू की पावर टू और इंटू सेवन। ये हो गए अपने पास सारे के सारे फैक्टर। अब इन फैक्टर को हम अच्छी तरह से यहाँ पर पेयर बना के लिखेंगे। जैसे मैं इसको लिख सकता हूँ टू का पेयर इंटू टू का एक और पेयर, क्योंकि आप जानते हो पावर फोर थी तो दो बार इसको टू की पावर टू और टू की पावर टू करके हमने लिख लिया। आप देख पा रहे होंगे टू का एक पेयर ये भी बन जाएगा अपने पास, एक टू ये है, एक टू ये है, तो ये भी अपने पास हो गया टू की पावर दो। जबकि थ्री के मल्टीप्लाई थ्री में करने से ये भी आपके पास एक पेयर बन जाएगा, और इंटू सेवन के मल्टीप्लाई सेवन में करने से ये भी आपके पास एक पेयर बन जाएगा, और ये एक एक्स्ट्रा पेयर आपको नजर यहाँ भी आ रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि सारे के सारे पेयर आपको यहाँ पर नजर आ रहे होंगे। अब दोस्तों आप जानते हो जब पेयर बन जाता है ना भाई पेयर, तो ये सारे के सारे पेयर जो है ना अपने ऊपर से अंडर रूट को कैंसिल कर देंगे। ये सारे के सारे, ये इसको कैंसिल कर देगा, ये इसको कैंसिल कर देगा, ये अपने अपने ऊपर से सब अंडर रूट यहाँ से हट जाएंगे। तो बाहर रूट से आपके पास क्या बचेगा, एक तो ये वाला टू बचेगा, इसके अलावा ये टू बचेगा आपके पास, फिर आपके पास ये वाला टू बचेगा, फिर थ्री बचेगा आपके पास, फिर आपके पास सेवन बचने वाला है और साथ में आपके पास टू बचने वाला है। अब सिंपल सा काम है कि सिर्फ आपको यहाँ से मल्टीप्लाई तो करनी है, तो कर लेते हैं मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ भाई, है ना। देखो कैसे करेंगे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, और सिक्सटीन की मल्टीप्लाई जैसी थ्री में करेंगे तो आप जानते हो अड़तालीस, फोर्टी एट, और इंटू में इसके साथ सेवन बचता है, इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो आप जानते हो देखो सात अट्ठे छप्पन, छप्पन का छः आपके पास पाँच बचेगा, और सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और पाँच आपके पास होते हैं अट्ठाईस और पाँच तैंतीस हो जाते हैं भाई। तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर ये आपके पास आ जाएगा इसका एरिया। अभी क्वेश्चन अपने पास समाप्त नहीं हुआ है, क्योंकि क्वेश्चन में सिर्फ एरिया नहीं पूछा था, एरिया तो निकाल दिया। यहां तक अगर ये क्वेश्चन चार नंबर का आता है तो आपके तीन नंबर तो पक्के हो गए, लेकिन एक नंबर का काम अभी बाकी है भाई। उस क्वेश्चन को कैसे करेंगे मैं आपको यहां बता देता हूं। देखिए यहां इतने में हमारे पास ही आ जाएगा। कैसे निकालेंगे देखो, आप जानते हो आपके पास जो एरिया है ना, एरिया वो कितना है, वो है 336। जबकि आप जानते हो कि एरिया तो भैया ऐसे भी निकलता है, half into base into height, और बराबर में कितना है 336। यहां से वन बाई टू ऐसे ही रखेंगे। बेस की बात करें तो बेस आप जानते हो अगर हमें 42 को, क्योंकि उन्होंने बोलता लॉन्गेस्ट साइड के कॉरस्पॉन्डिंग में आपको हाइट निकालनी है, तो 42 जो है मेरे पास यहां पर बेस रहेगा, हाइट मुझसे पूछी है 336 मेरे पास एरिया आया हुआ है। मैं इससे इसको कैंसिल कर लेता हूं, 2 से ये कटेगा कितनी बार, 21 बार। अब मैं 21 को किससे कैंसिल करें, 3 से कैंसिल कर सकते हो। देखो 3 से काटेंगे ना, तीन सत्ते इक्कीस, और 3 से इसको भी कैंसिल कर सकते हो, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री टू जा सिक्स। अब बस कुछ भी नहीं करना है, एच की वैल्यू तो निकालनी है आपको। 112 को भाग देना है किससे, सात से, और आप आसानी से भाग दे पाओगे। देखो सात ही कम सात, आपके पास चार बचेंगे, सात छिंग बयालीस, यानी आपके पास हाइट कितनी आ गई, 16 सेंटीमीटर। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का हुआ अंत और यही आपके क्वेश्चन का सुटेबल आंसर। धन्यवाद प्यारे साथियों। तो चलो प्यारे साथियों बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। देखिए क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर सिक्स में। इसमें लिखा हुआ है the side of a triangle are in the ratio five ratio twelve ratio thirteen and its perimeter is one hundred fifty metre, find the area of triangle. Question बिल्कुल आईने की तरह साफ है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि आपके पास तीन साइडें हैं जो कि five ratio twelve ratio thirteen के रेशियो में है और आपको यहाँ से जो पैरामीटर दिया हुआ है वो 150 है। आप यहाँ से चाहते हो कि आपके पास एरिया निकल जाए, तो एरिया निकलेगा कैसे? सबसे पहले तो हमें साइडें निकालनी होंगी, तो उसके लिए मैं ऐसा करता हूँ, लेट पहले तो देखो मेरे को रेशियो दिया हुआ है साइड का कितना, five ratio twelve ratio thirteen ये दिया हुआ है। यहाँ से मैं जब साइड्स मान लूँगा तो साइड में मान लेता हूँ कि भैया अपने पास पहली जो साइड है वो है फाइव एक्स, दूसरी साइड की बात करें तो ये आ जाएगी ट्वेल्व एक्स, और तीसरी साइड की बात करें तो ये अपने पास कितना आ जाना है, थर्टीन एक्स। इस प्रकार से तीनों साइड अपने पास आ गई। इन तीनों साइड के बाद मैं जानता हूं मुझे पैरामीटर कितना दिया हुआ है, perimeter of triangle is equal to one hundred fifty metre. भाई आप जानते हो ये उनके अकॉर्डिंग आपके पास पैरामीटर है, अपने अकॉर्डिंग पैरामीटर कैसे निकालते हैं? तीनों साइडों का क्या करते हैं, तीनों साइडों का सम करते हैं यहाँ पर। तो हम तीनों साइडों का सम कर लेंगे, A plus B plus C, और बराबर में कितना रहेगा 150।
C fifty
ए की बात करें तो ए अपने पास है फाइव एक्स, बी की बात करें तो ट्वेल्व एक्स और सी की बात करें तो थर्टीन एक्स है।
thirty nine
यहाँ से 150 अपने पास ऐसे ही रहेगा। इन सबको अगर जोड़ लिया जाए तो देखो 12 में जैसे आप 13 जोड़ोगे आपके पास कितना आएगा 25, साथ में आपके पास ये कितना है फाइव एक्स, यहाँ पर अपने पास कितना आ गया 150। टोटल जोड़ करके क्या तीस एक्स नहीं आया? आप कहोगे बिल्कुल आया। जीरो से जीरो कैंसिल और थ्री से आप लोग फिफ्टीन को कैंसिल कर सकते हो फाइव बार, यानी एक्स की जो वैल्यू आई वो तो पाँच ही आई ना अपने पास। बस ये एक्स की वैल्यू यहाँ पर पुट करते रहो और आपके पास ए बी सी निकल जाएंगे। देखो ए कितना निकलेगा, फाइव इंटू फाइव यानी ट्वेंटी फाइव।
five
B की बात करें तो आप कहोगे बारह इंटू पाँच, बारह पंजे होते हैं साठ।
sixty
इसी तरीके से सी की बात करें तो ये अपने पास आएगा थर्टीन इंटू फाइव और तेरह पंजे होते हैं पैंसठ यानी सिक्सटी फाइव।
sixty five five
कोई डाउट, किसी प्रकार का कोई भी डाउट आपको यहाँ पर नहीं होना चाहिए। अब प्यारे साथियों आपके पास एबीसी भी है, आपके पास सेमी पैरामीटर भी है, यहाँ से निकल जाएगा। देखो सेमी पैरामीटर कैसे निकलेगा, आप कहेंगे ये आ जाएगा जो पूरा पैरामीटर है यानी डेढ़ सौ, उसका हाफ कर दीजिए। जैसे हाफ करेंगे तो अपने पास ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव मीटर। अब अपने पास तीनों साइडें भी हैं, सेमी पैरामीटर भी है और आपको निकालना है सिर्फ एरिया। और आप जानते हो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, हीरोन के फॉर्मूले से आप निकाल पाओगे S into S minus A, S minus B और एस माइनस सी।
minus three.
बस हो गया काम। एस के प्लेस पर आप लिखोगे 75 इंटू एस माइनस ए, यानी 75 में से आप माइनस करोगे 25 तो आपके पास बचेगा ये 50 इंटू एस, यानी 75 में से इस बार आप माइनस करोगे 60 तो आपके पास बचेगा ये 15 इंटू एस, एस मतलब 75 में से आप माइनस करोगे 65 तो आपके पास बचेगा 10। वही काम जो पिछले क्वेश्चन में हमने किया था, इसके फिर से कर लीजिए फैक्टर। और फैक्टर कैसे करते हैं देखिए, 75 को आप लिख सकते हो 25 इंटू थ्री लिख सकते हो ना, ऐसे इसी तरीके से 50 को आप लिख सकते हो 25 इंटू टू, फिफ्टीन को आप लिख सकते हो 5 इंटू थ्री और 10 को आप लिख सकते हो 2 इंटू फाइव या फिर 5 इंटू टू, एक ही बात है। यहां से आप देख पा रहे हो पेयर बनाने हैं अब आपको 25 का 25 के साथ में पेयर बनेगा तो ये 25 का स्क्वायर हो जाएगा इंटू तीन का तीन के साथ में पेयर बना लीजिए तो ये थ्री का स्क्वायर, टू का दूसरे टू के साथ में पेयर बना लीजिए तो ये टू का स्क्वायर और फाइव का फाइव के साथ में पेयर बन जाएगा। इसके अलावा कुछ बचा ही नहीं हमारे पास यहाँ पर। अब आप यहाँ पर इसका solution निकाल सकते हो, देखो कैसे। आप जानते हो सबके ही ये जो रूट है ना वो कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि सबके ऊपर क्या है, स्क्वायर है। तो जब रूट बचा ही नहीं है तो लिखने का भी कोई मतलब नहीं बैठता। फिर आपके पास क्या बचेगा, 25 बचेगा, इंटू में आपके पास थ्री बचेगा, साथ में टू बचेगा और साथ में फाइव बचेगा। बस हो गया काम। देखिए फाइव टू जा फिफ्टी और फिफ्टी थ्री जा वन हंड्रेड फिफ्टी और वन हंड्रेड फिफ्टी में फाइव की मल्टीप्लाई तो करनी है सिर्फ, पंद्रह पंजे होते हैं सेवेंटी फाइव, पिचहत्तर, साढ़े साढ़े सात सौ अपने पास आ गया आंसर, साढ़े सात सौ मीटर स्क्वायर यानी seven hundred fifty metre square. ये आपके क्वेश्चन का सटीक आंसर है।